एवीपियस न्यूज टीम जिला वरेली की तहसिल आमपला छेत्री के गाउं डड़वापूर में पहुची ग्रामिडों से बात करने के साथ साथ ग्राम प्रधान कृष्णा पाल से बात करके विकास कार्रियों और सरकार से गाउं के अपक्षाव पर चर्चा की एवीपियस न्यूज टीम से बात करते हुए ग्राम प्रधान ने बताया कि जितना धन ग्राम लीदी से सरकार द्वारा प्राप्त हो रहा है उसके अनुसार विकास कार्रे हो रहे हैं इस गाउं की तहसील मुख्याले से दूरी 6 किलो मीटर तथा जिला मुख्याले से 32 किलो मीटर है लगभग 35 की अवादी ओद 1050 बोटरों के इस गाउं में रासंकार धर्पूर की संक्या 187 है तो वहीं विद्वापेंशन 46 में से 30 लाभारतियों को ही प्राप्त हो रही है ब 131 बच्चे सिख्षय करन करते दिखाई दिए बात अगर विकासकार्यों के की जाए तो बरतमान प्रधान ने गाउं में फेजल आपूरती विवस्था दुरुस्ति करने के लिए 19 हैंड़ लगवाए हैं बाप 5 और हैंड़ लगवाने की सरकार से मांग हैं बहीं विद्व दुद्विस्ता दुरुस्त करने के लिए गाउं में 55 विद्व पोल तथा एक विद्व ट्रांसफार्मर बाप 45 इस्ट्रीट लाइटे भी लगवाए गई हैं साथी साथ गाउं में खड़ंजे सीसी टाइस रोड प्रात्मी विध्याले में सोचाल्य जूनियर हाइज स्क चालने का निर्माड कराया जाए कि केशलपाल पिर्दान गराम पंचायद डरुवापूर बिलाक आलमपूर जाफरावाल यहां अपनी गराम पंचायद में दो तीन खरंजे रिपेर करवा दिये एक नया खरंजा जूनियर हाइज स्कूल की बाउंडरी प्रैमरी स्कूल के संचाले दुरस्त करवा दिये इस्टी लाइटे लगवा दिये और ना मेरे आगरवारी केंदर हैं सम्जान भूम भी नहीं है जमांग करता हूं जो मेरे आसमस्या है उनका समादान किया जाए वादंता का विकास हूं तो प्रयास कर रहा हूं कि मेरे लिए ज्यादा ऑ्रवा तफपत परशा ताफवी लरेली से आती हूं हमारे हैं हैं है एड मास्टर सभकु मिला एक तीचर्स हैं दो सहायक और एक हैड मास्टर सब यहाँ पर हमारे जब हम लोग आये थे 21 बच्चे है मानिया पजीगर है मोजे इस बाउंडरी नहीं थी तो बहुत दिक्कत पाएं और किसी जानवर का या किसी भी बाहरी इंसान के आने का हमें अब डर नहीं है तो यह जो है प्रदान जी ने बहुत अच्छा काम किया यहां पर इसकी बहुत ज्यादा परेशानी थी और बहुत अच्छा काम हुआ यह स्कूल जाई यह पढ़ाई के लिए